दोस्तों साथियों नमस्कार, इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको सिखाने और बताने वाला हूं कि किस प्रकार से KoinBX यानी कि Koinbazar Exchanger में किसी भी टोकन को आईएनआर से या यूएसडीटी से किस प्रकार से खरीदना है और किस प्रकार से बेचना है, कैसे हम किसी भी टोकन को लिमिट में खरीद सकते हैं और लिमिट में कैसे बेच सकते हैं, मार्केट प्राइस पे तुरंत कैसे खरीद सकते हैं और तुरंत कैसे बेच सकते हैं। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि किसी भी टोकन को खरीदते समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है और कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, अगर आप एक नया पर्सन है तो भी, और अगर आप पहले से क्रिप्टो परचेस कर चुके हैं किसी भी एक्सचेंजर पे तो भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए और सीखना चाहिए कि बिट्स क्या होता है और कैसे हम किसी भी बिट्स को, किसी भी बिट्स के ऊपर कैसे भी किसी भी टोकन को खरीदें और कैसे हम प्रॉफिट कमाएं। तो चलिए इस वीडियो में कंप्लीट सीखते हैं और जानते हैं। दोस्तों एक पर्सनल रिक्वेस्ट है कि मैं वीडियो आपके लिए बनाता हूं और आपके लाइक से और आपके सब्सक्राइब करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है, मैं पॉजिटिव होता हूं और, और भी अच्छी अच्छी वीडियोज बनाने के लिए मैं प्रेरित होता हूं। तो please my dear friends, video को लाइक जरूर कर दिया कीजिए और एक प्यारा सा comment अपने भाई के लिए कर दिया कीजिए ताकि मैं हमेशा आपके लिए वीडियोस लाता रहूं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे।
सो माय डियर फ्रेंड्स, मैं आ चुका हूँ मोबाइल स्क्रीन पे और यहाँ पर KoinBX Exchanger को ओपन कर लेता हूँ और आपको मैं प्रॉपर तरीके से बता देता हूँ। तो मैं यहाँ पर KoinBX Koinbazar Exchanger को ओपन कर चुका हूँ। ऐसा आएगा, सिंपली आपको नीचे से कट आउट कर देना है। कट करने के बाद अगर आपको टोकन या किसी भी कॉइन को खरीदना है तो खरीदने के लिए आपको जाना है ट्रेड पे, लेकिन ट्रेड से पहले आपको जाना है वैलेट पे और आपको देख लेना कि आपके पास कितना बैलेंस है। तो जैसे आप वैलेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको हिस्ट्री दिखाई देगा कि आपके पास कितना आईएनआर है, आपके पास कितना डॉलर्स है। तो देख सकते हैं मेरे पास तीन सौ पचहत्तर रुपये हैं आईएनआर में और मेरे पास 6.7 डॉलर है। दोस्तों अगर आप आईएनआर डिपॉजिट करना चाहते हैं तो डिपॉजिट बटन पे क्लिक करके आईएनआर डिपॉजिट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करने आता तो डिस्क्रिप्शन में मैं वीडियो को लिंक डाल रखा हूं, आप इस वीडियो को देखकर आईएनआर सही तरीके से डिपॉजिट कर सकते हो। और अगर आप डॉलर डिपॉजिट करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस बहुत सिंपल है। सिंपली आपको डिपॉजिट बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां से दोस्तों आपको नेटवर्क सिलेक्ट करना है कि किस नेटवर्क से आप ट्रांसफर करना चाहते हैं यहां पे। तो यहां पर मैं चाहता हूं बेब ट्वेंटी, तो मैं बेब ट्वेंटी सिलेक्ट करूंगा। यहां पे एड्रेस आ जाएगा। अब आपका टोकन या कॉइन जहां पर भी रखा हुआ है, जैसे अगर आपका टोकन या कॉइन रखा हुआ है ट्रस्ट वॉलेट में तो आप ट्रस्ट वॉलेट में इस एड्रेस को डाल के और डिपॉजिट कर लेंगे। बाइनेंस में रखा है तो बाइनेंस से यहां पर डिपॉजिट कर लेंगे। तो ये प्रोसेस बहुत सिंपल है, ये आप कर लेंगे, I know. तो एड्रेस का खेल है, एड्रेस को कॉपी करना, पेस्ट करना और डिपॉजिट कर लेना है। तो मान के चलिए कि आपका यहां पर डिपॉजिट हो चुका है और आपने आईएनआर डिपॉजिट भी कर लिया। अब चलते हैं कि ट्रेडिंग कैसे करेंगे, यानी कि किसी भी टोकन को बाय एंड सेल कैसे करेंगे। तो बाय एंड सेल करने के लिए आपको आना है ट्रेड पे। नीचे में देखिए ट्रेड लिखा हुआ है, इस ट्रेड पे आपको क्लिक करना है। ट्रेड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहां पे आपको ट्रेडिंग व्यू आ जाएगा। आप यहां से बाय एंड सेल कर सकते हो।
बाय करने के लिए आपको बाय पे क्लिक करना होगा और सेल करने के लिए आपको सेल पे क्लिक करना होगा। दोस्तों एक बात का ध्यान देना है, हमेशा एक बात को ध्यान, एक बात को ध्यान में रखना है कि ये जो सारे लोग हैं, ये सारे लोग सेलर्स हैं। जो रेड कलर में आपको दिख रहा है ये सारे लोग क्या हैं, ये सारे लोग सेलर्स हैं, यानी कि ये लोग बेच रहे हैं। और नीचे में ये लोग क्या हैं, ये सारे लोग बायर्स हैं जो खरीद रहे हैं, यानी कि जो ग्रीन में है वो सारे लोग खरीदार करने वाले लोग हैं, खरीदने वाले लोग हैं। और जो रेड कलर में है ये सारे लोग बेचने वाले लोग हैं। अब हमें क्या करना है, हमें खरीदना है। हमें क्या करना है, हमें बाय करना है। तो बाय हम किन से करेंगे, जो लोग बेच रहे हैं। और अगर हमें बेचना रहता, सेल करना रहता, तो हम किन को बेचते, जो खरीद रहे हैं। तो ये बेसिक सा लॉजिक है इसमें। तो चलिए, अगर हमें खरीदना है तो बेचने वाले का बिट्स देखना पड़ेगा। तो यहां पर देखिए दोस्तों, इस रेट से लोग बेच रहे हैं। ये जो रेट आपको दिख रहा है इस रेट से लोग बेच रहे हैं। इस, इसको कहते हैं मार्केट प्राइस। ये जो है ये मार्केट प्राइस चल रहा है। आप लिमिट यहां पर लगाकर मार्केट प्राइस, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहां पर मार्केट प्राइस ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो प्राइस ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं ये प्राइस और ये प्राइस सेम हो गया। अगर, अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो इसके ऊपर क्लिक करूं तो यहाँ पे वो प्राइस आ जाएगा। तो जो भी प्राइस से आप खरीदना चाहते हैं तो वो प्राइस आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, इस जगह से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये चीज क्लियर हो गया। अब आपको जो भी टोकन खरीदना है वो टोकन को या वो कॉइन को ऊपर से सर्च करना पड़ेगा। तो सर्च कैसे करेंगे, तो सिंपली दोस्तों आपको ऊपर में इस जगह पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर टोकन या कॉइन को सर्च करना है, जो भी टोकन या जो भी कॉइन को खरीदना चाहते हैं। तो मान के चलिए मैं बिटकॉइन को खरीदना चाहता हूं, तो बीटीसी, बीटीसी में लिख दिया हूं। लिखने के बाद सर्च करेंगे तो आपके सामने पेयर आ जाएगा, दो पेयर है। अब किसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों, सिंपल जानिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीस, और यहाँ पे लिखा हुआ है डॉलर यानी कि यूएसडीटी। तो आप किससे खरीदना चाहते हैं, आपके पास क्या है। अगर आपके पास इंडियन रुपीस आईएनआर है तो आप आईएनआर से भी खरीद सकते हैं, अगर आपके पास डॉलर है तो आप डॉलर से भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहां पर आपको डॉलर में खरीद के दिखाता हूं। तो यहां पर मैं क्लिक करता हूं, जैसे क्लिक करेंगे तो जितना भी डॉलर्स आपके पास रहेगा वो यहां पर दिखाई दे देगा। और अगर मैं आईएनआर पे क्लिक करता, बीटीसी, अगर मैं आईएनआर पे क्लिक करता इस प्रकार से, तो नीचे में आपको आईएनआर दिखेगा, जितना भी आपके पास इंडियन रुपीज रहेगा वो यहाँ पे दिखेगा, और डायरेक्टली आप आईएनआर से भी बाय कर सकते हो। तो प्रोसेस बिल्कुल सेम है, चाहे आप आईएनआर से कीजिए चाहे आप डॉलर से कीजिए। तो यहाँ पर हमने सिलेक्ट कर लिया कि हमें क्या खरीदना है। अब यहाँ पे अमाउंट डालेंगे कि कितना आप खरीदना चाहते हैं। जैसे मैं बीटीसी को एक बीटीसी खरीदना चाहता हूं तो मैं यहां पर एक लिखूंगा तो उसका यहां पर डॉलर आ जाएगा। और अगर आप, अगर आप डॉलर से खरीदना चाहते हैं, जैसे आप चाहते हैं कि मैं दस डॉलर का खरीदना चाहता हूं या पांच डॉलर का या बीस रुपए का या पचास रुपए का, तो आप यहां पर अमाउंट डाल सकते हैं। आप यहां पे क्या डाल सकते हैं, अमाउंट। तो मैं यहां पर मान के चलिए कि मैं तीन सौ रुपए का खरीदना चाहता हूं, तो मैं यहां पर जैसे ही तीन सौ लिखूंगा तो यहां पर ऑटोमेटिक अमाउंट आ जाएगा कि आप कितना बीटीसी बाई कर रहे हैं। तो यहां पर हमने अमाउंट डाला यहाँ पर हम रेट डालेंगे तो रेट इधर से देख लेंगे कि जो भी इधर से सेलर्स हैं सेल कर रहे हैं तो हम इनसे बाय करेंगे। तो किसी भी प्राइस पे हम क्लिक करते हैं, जस्ट हम इसी पे क्लिक कर लेते हैं मार्केट प्राइस पे, इस पे क्लिक कर लिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अमाउंट डालेंगे और अमाउंट डालने के बाद जस्ट बाय पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो हमारा बीटीसी है वो बाय हो जाएगा। देख सकते हैं ऑर्डर प्लेस्ड सक्सेसफुली, ये हमारा बाय हो चुका है। कहाँ पर देखेंगे माय डियर फ्रेंड्स, तो नीचे में आपको दिखेगा माई ऑर्डर, यहाँ पर। तो माई ऑर्डर में जैसे ही जाएंगे और उसको कंप्लीट ऑर्डर पे जाएंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पर, यहाँ पर हमने तीन सौ रुपये का बीटीसी बाय कर लिया है और यहाँ पर हमारा कंप्लीट भी हो चुका है। तो इस प्रकार से आप बाय कर सकते हैं। मैंने आपको बाय का प्रोसेस बता दिया कि कैसे बाय करना है। और देख सकते हैं हमारे पास तीन सौ पचहत्तर रुपया था, अब ये हमारा तीन सौ रुपया बचा है। अब इसको सेल कैसे करेंगे, जो हमने बाय किया उसको सेल कैसे करेंगे, तो मैं आपको बैक आकर बता देता हूं। मान के चलिए आप होम स्क्रीन पे है और मैं सेल करना चाहता हूं, तो यहां पर वैलेट पे क्लिक करेंगे और वैलेट पे आप यहां पर देख भी सकते हैं कि आपके पास कितना बीटीसी है, बिटकॉइन कितना है। और सेल करने के लिए फिर से आपको ट्रेड पे जाना है। ट्रेड पे जाने के बाद आपको ऊपर में फिर से टोकन सिलेक्ट करना है, जो टोकन या कॉइन को सेल करना चाहते हैं। तो बीटीसी को हम सेल करना चाहते हैं, बीटीसी। अब बीटीसी हमारा किस पेयर में है दोस्तों, आप किस पेयर में सेल करना चाहते हैं, आप यूएसडीटी में चाहते हैं या आईएनआर में चाहते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप आईएनआर से खरीदे हैं तो आईएनआर से खरीद कर आप यूएसडीटी में भी सेल कर सकते हैं। यानी कि जब आप इसको बीटीसी को सेल करेंगे तो आप चाहते हैं कि मैं जब सेल करूंगा तो मुझे यूएसडीटी मिले, तो आप क्या करोगे, आप सिंपली यूएसडीटी सिलेक्ट कर लोगे। यूएसडीटी जैसे ही सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपके सामने बाय एंड सेल आ जाएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको सेल पे क्लिक करना है। जैसे ही सेल पे क्लिक करोगे माय डियर फ्रेंड्स, तो सेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सारा बीटीसी आपका शो करेगा। आपको सारा का सारा बेचना है तो ऑल हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करेंगे। अगर आपको पचास परसेंट बेचना है तो पचास परसेंट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं ऑल करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं ऑल कर दिया, यहाँ पर मैंने ऑल कर दिया तो देख सकते हैं कि सारा का सारा बीटीसी सिलेक्ट हो गया है। कितना मुझे बीटीसी मिलेगा वो यहाँ पे आ चुका है और कितना डॉलर मिलेगा वो यहाँ पे आ चुका है। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पर रेट शो कर रहा है कि किस रेट से हम सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर रेट्स पे क्लिक कर दिए, हंड्रेड परसेंट पे क्लिक कर दिए और सेल पर क्लिक कर दिए। जैसे ही सेल करेंगे तो ये ऑर्डर प्लेस्ड सक्सेसफुली, ये सेल हो गया। और सेल होने के बाद सेल होने के बाद देख सकते हैं आप बैक आएंगे और बैक आकर वैलेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर दस डॉलर हो चुका है। क्यों दस डॉलर हुआ? क्योंकि हमने बाय किया आईएनआर से और सेल किया हमने यूएसडीटी से, तो हमें यहाँ पर डॉलर मिल चुका है। पहले यहाँ पर, अ, सिक्स पॉइंट सेवन था और अभी यहाँ पर दस डॉलर हो चुका है। मतलब हमने डॉलर में सेल कर दिया, तो यहाँ पे हमारा डॉलर मिल गया। तो इस प्रकार से आप बाय एंड सेल कर सकते हो, किसी भी टोकन को आप यहाँ पे इजीली बाय एंड सेल कर सकते हो। बिल्कुल ट्रेड पर जाएंगे, सिंपली मैंने बताया ट्रेड पे जाएंगे, यहां से टोकन सिलेक्ट करेंगे, यहां से रेट सिलेक्ट करेंगे, बिट्स को देख के ये सारे सेलर्स हैं, ये सारे बायर्स बिट्स हैं। तो जिस रेट से आप बाय करना चाहते हैं वो रेट आपको कहां पे डालना है, यहां पे डालना है और अमाउंट डालना है यूएसडीटी में, और बाय पे क्लिक करेंगे बाय हो जाएगा, सेल पे क्लिक करेंगे सेल हो जाएगा। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है my dear friends. I hope आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर मैं हर एक चीजों को डिटेल में जाऊंगा तो कम से कम 20 से 25 मिनट का वीडियो बन जाएगा, लेकिन बाय एंड सेल करना इतना ही ईजी है। एक लास्ट बात कि अगर आप लिमिट में बाय करना चाहते हो, आप चाहते हो कि नहीं बिटकॉइन जो रेट चल रहा है इस रेट से मैं नहीं खरीदना चाहता, मैं चाहता हूं कि मुझे एक हज़ार डॉलर से ही मिल जाए, मुझे ये दस हज़ार डॉलर से ही मिल जाए, और दस हज़ार डॉलर पे दस हज़ार डॉलर पे आप कितना डॉलर का खरीदना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूं कि मैं एक लाख डॉलर का खरीदूं, लेकिन प्राइस हो दस हज़ार डॉलर का एक बिटकॉइन। तो आपने सेट कर दिया और सेट करने के बाद जैसे आप बाय पे क्लिक करोगे तो आपका लिमिट लग जाएगा। लिमिट का मतलब ये है कि जिस दिन जब भी बिटकॉइन का रेट ये आएगा तो आपको ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा, ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बिट्स मार सकते हैं बाइंग का एंड सेलिंग्स का भी। तो I hope ये सारी चीजों को आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अगर आप इससे भी ज्यादा डिटेल वीडियो चाहते हैं ट्रेडिंग के ऊपर या इसके ऊपर तो आप मुझे comment कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको कैसा लगा या आप comment में बताएं, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने टीम के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो लोग भी बाय एंड सेल बहुत आसान तरीके से सीख जाएं। Thank you so much, मिलते हैं किसी नेक्स्ट।